हेलो ऑल ऑफ यू, हम लोग नए वीडियो में आ चुके हैं। नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ आए हैं। बीपीएससी टीआरई डिस्कस नहीं करेंगे, बिहार दरोगा के बारे में डिस्कस करेंगे। शॉर्ट वीडियो है, ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। इसमें जो एप्लीकेशन कर चुके हैं उन कैंडिडेट्स के लिए है कि नेक्स्ट प्रक्रिया, आगे चयन की प्रक्रिया क्या रहेगी, वो स्टेप हम लोग देखेंगे वन टू थ्री कि क्या रहने वाला है। तो आप लोग अप्लाई किए हैं, आपने अप्लाई नहीं किया, आपके रिश्तेदार ने, फैमिलीज में किसी ने किया है, तो काइंडली ये वीडियो देखिए, देखें, शेयर करें, उनको बताइए कि क्या-क्या हमारा चयन का प्रक्रिया नेक्स्ट स्टेप में रहने वाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए फर्स्ट हम लोग एक बार देख लेते हैं कि रिक्ति क्या एग्जैक्टली है। रिक्ति के बारे में छोटा सा ब्रीफ एक जो है कि ये रिक्ति निकला हुआ है, आप लोग अपने स्क्रीन में देख पा रहे होंगे कि पदनाम पुलिस अवर निरीक्षक का है और आरक्षण कोटि में देखिए सीरियल नंबर वन से आपको दिया अनुसूचित जाति में स्टार्ट किया है नंबर वन, अनुसूचित जाति का 275 कुल पद है, ठीक है ना। उसी तरीके से अनुसूचित जन, जनजाति का 16 कुल पद है। अगर ऊपर में देखेंगे तो महिलाओं का आरक्षित पद छियासठ दिया हुआ है, देखिए कुल पद दो सौ पचहत्तर, महिलाओं के लिए शैक्षिक रूप से आरक्षित पद ये महिलाओं के लिए छियासठ है और स्वतंत्रता सेनानी के पोता पोती के लिए जो है चार है, ठीक है। उसी तरीके से अनुसूचित जनजाति में सोलह, चार और जीरो है। उसी तरह अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो है वो ईपीसी में 238 पोस्ट है कुल पद, 75 महिलाओं के लिए और स्वतंत्रता सेनानी के लिए चार। पिछड़ा वर्ग बीसी में अगर देखें तो 107 है, 36 जो है वो महिलाओं के लिए है, तीन जो है स्वतंत्रता सेनानी के लिए है, ठीक है ना। उसी तरीके से पिछड़े वर्ग की महिलाओं, ये मतलब बैकवर्ड फीमेल आरएफ करके कैटेगरी होती है, इसमें बेरासी पोस्ट जो है वो कुल पद है टोटल जो है। उसके बाद अनारक्षित अनरिजर्व का 441 पद है, 441 पद है, महिलाओं के लिए शैक्षिक पद 153 है और नौ स्वतंत्रता सेनानी के लिए है। और ईडब्ल्यूएस के लिए 111 पद है, काफी अच्छा पद ईडब्ल्यूएस के लिए दिया गया है। उसमें 34 जो है वो महिलाओं के लिए शैक्षिक पद है और दो जो है स्वतंत्रता सेनानी के लिए है। ट्रांसजेंडर के लिए जो है वो पांच पद है, जो न मेल है न फीमेल है, दैट इज ट्रांसजेंडर, ठीक है, उनका पांच पद है और बाकी सब में जीरो जीरो है। तो टोटल 1275 पद हो रहा है, जिसमें महिलाओं के लिए शैक्षिक रूप से आरक्षित पद 368 है और 22 स्वतंत्रता सेनानी के लिए है। तो ये हम लोग का पुलिस सब इंस्पेक्टर का बहाली निकला हुआ है, बहुत सही बहाली है। जो एप्लीकेशन कर चुके हैं उनके लिए तो अच्छा है। तो नेक्स्ट प्रक्रिया हम लोग देख लेते हैं, बस प्रक्रिया डिस्कस कर लेंगे थोड़ा सा, हम लोग के किन किन स्टेप्स में जा रहे हैं। चलिए नियुक्ति की प्रक्रिया अब आते हैं हम लोग कि जो एप्लीकेशन कर चुके हैं कैंडिडेट्स, उनको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना होगा। तो नेक्स्ट स्टेप क्या है कि लिखित प्रायोगिक प्रतीक्षा परीक्षा आपकी होनी है, ठीक है ना। आवेदन पत्रों के संग्रह के उपरांत आवेदन पत्र की समीक्षा की जाएगी, तो उसमें आवेदन पत्र जो आपने किया है उसके बाद लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी, दो चरणों में होगी, एक प्रारंभिक होगी और एक मुख्य परीक्षा होगी, एक पीटी होगा, एक मेंस होगा, ठीक है। लिखित परीक्षा के सभी पत्र बहुविकल्पीय प्रश्नों के आधारित होंगे। जो लिखित परीक्षा का होगा वो बहुविकल्पीय, मतलब बहुविकल्पीय मतलब एमसीक्यू होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस प्रश्न के आधारित होंगे। तो प्रथम चरण में हम जाएंगे तो प्रथम चरण में आप प्रारंभिक परीक्षा जो हमारी होगी वो 200 अंकों की होगी, ठीक है। 200 अंकों में एक प, एक पत्र होगा जिसमें प्रश्नों की कुल संख्या 100 होगी, ठीक है ना। 100 प्रश्न होगा, दो घंटे की आपकी परीक्षा होगी, ठीक है। उक्त पर समान ज्ञान, उक्त पत्र में समान ज्ञान, समान ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा से के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। तो 30% मिनिमम क्वालिफाइंग है इसके लिए, एग्जाम के लिए, तो वो आपको लाना पड़ेगा। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियों के 20 गुना असफल अभ्यर्थियों का चयन मेधा क्रम अनुसार आरक्षण कोटिवार किया जाएगा। चलिए, तो प्रारंभिक परीक्षा में जो प्राप्त अंक होंगे उसका 20 गुना जो है आपको सफल अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। तो 1275 मान लीजिए टोटल पद है, तो उसका 20 गुना, 20 गुना किया जाएगा, मतलब 1275 का 12000 मतलब 25000, 25000 टोटल कैंडिडेट्स का सिलेक्शन जो है वो मेंस के लिए किया जाएगा पीटी में, ठीक है ना। तो मुख्य, उसके बाद मुख्य लिखित परीक्षा हेतु अर्हता प्राप्त अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या में अनुपलब्धता की दशा में उक्त अनुपात के रूप में कम किया जा सकता है, ठीक है ना। चलिए द्वितीय चरण चलते हैं। तो मुख्य परीक्षा आपका होगा, मुख्य परीक्षा में आप द्वितीय चरण, वो पहला चरण हमारा समाप्त हो गया, पीटी हमारा हो गया। उसके बाद हम मेंस में आएंगे। मेंस में हमको जो है जो सफल अभ्यर्थी को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा। इसमें दो पत्र होंगे मेंस में, ठीक है। मेंस में दो पत्र होंगे। प्रथम पत्र 200 अंकों का समान हिंदी का होगा जो दो घंटे का होगा, जिसमें 100 प्रश्न होंगे और न्यूनतम उसमें भी 30% लाना आपके लिए अनिवार्य होगा, अन्यथा आपका जो है अयोग्य घोषित आपको कर दिया जाएगा, ठीक है। समान हिंदी का प्राप्तांक मेधा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा, वो पत्र जो आपका हिंदी वाला होगा वो मेधा में नहीं जोड़ा जाएगा, ठीक है ना। अब मेन होगा आपका द्वितीय पत्र। द्वितीय पत्र जो है आपका समान अध्ययन, ये देखिए कौन कौन सब्जेक्ट से क्या क्या से आने वाला है वो आप एक बार देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है कि द्वितीय पत्र जो आपका मेन होगा जिसका मेधा अंक में जोड़ा जाएगा जो मार्क्स, वो सिर्फ क्वालिफाइंग हिंदी है, बट ये जो है आपका मेंस जो है, जो मेन मार्क्स आपका जुड़ेगा जिससे आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, उसमें द्वितीय पत्र में कौन कौन सब्जेक्ट है, तो समान अध्ययन है, समान समान अध्ययन है, समान विज्ञान है, नागरिक शास्त्र है, भारतीय इतिहास है, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच से संबंधित होगा। द्वितीय पत्र का पूर्णांक 200 होगा, जिसमें प्रश्नों की कुल संख्या 100 होगी एवं परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी। तो ये दो घंटे 100 अंक का ये होगा, दो घंटे की अवधि इसकी होगी, ठीक है ना। दोनों चरणों की परीक्षा में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए जीरो अंक, जीरो पॉइंट टू अंक काटा जाएगा। चलिए, तो आपका जीरो पॉइंट टू अंक निगेटिव मार्किंग है, एक गलत होगा जीरो पॉइंट टू मार्क दिया जाएगा, मतलब पांच गलत अगर आप करेंगे तो एक नंबर आपका जाएगा। तो बहुत रिस्की है, तो आप बहुत आपको जो है सोच समझ के आपको एग्जाम देना होगा। आपको जो आंसर नहीं पता है उसका आंसर आपको नहीं देना है। उत्तर पुस्तिका, उत्तर पुस्तिका में दो प्रतियां में होंगी, जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी रखी जाएगी। चलिए उसके बाद नेक्स्ट आते हैं, पांचवें पॉइंट में क्या है, मुख्य लिखित परीक्षा के आधार आधार पर रिक्तियों के छह गुना अभ्यर्थियों का चयन कोटिवार में मेधानुसार शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए किया जाएगा। अब सिक्स टाइम्स मान लीजिए कि आपने पच्चीस हजार हम टोटल कैंडिडेट्स देंगे, ठीक है ना, पच्चीस हजार आपको मेंस देंगे, आप पच्चीस हजार मेंस देंगे तो छह गुना अभ्यर्थियों को उसमें चयन किया जाएगा। तो बारह सौ पचहत्तर पोस्ट है, बारह सौ पचहत्तर पोस्ट सबसे पहले आपको है, बारह सौ पचहत्तर पोस्ट में सबसे पहले आपको बीस गुना किया जाएगा, जो पीटी में निकलेगा बीस गुना अगर करेंगे बारह सौ पचहत्तर में, तो ये आपको पच्चीस हजार जो आपको है पीटी का रिजल्ट पच्चीस हजार निकलेगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड देख सकते हैं। उसके बाद इस पच्चीस हजार में अब छह गुना अभ्यर्थियों का चयन जो होगा वो थर्ड फेज के लिए किया जाएगा, शारीरिक दक्षता के लिए। तो उसमें थर्ड फेज में क्या होगा, तो बारह सौ पचहत्तर इंटू बारह सौ पचहत्तर इंटू छः इंटू छः इंटू छः करेंगे तो कितना होगा, बारह सौ पचहत्तर इंटू छः करेंगे तो बारह सौ पचहत्तर लगभग होगा आपको छः हजार, छः हजार, सात हजार, लगभग सात हजार मतलब पाँच सौ के करीब, सात हजार पाँच सौ के करीब रिजल्ट निकलेगा, सात हजार सात, सात हजार पाँच सौ मतलब पच्चीस हजार में से सात हजार पाँच सौ का रिजल्ट निकलेगा, मतलब सत्रह हजार पाँच सौ के करीब को छाट छट जाएगा पीटी में, मेंस में आपको छट जाएगा। और सात हजार पाँच सौ मेन जो है शारीरिक दक्षता के लिए आएंगे। अब बारह सौ पचहत्तर टोटल पोस्ट है आपकी, ठीक है ना। तो वो आपको शारीरिक दक्षता हेतु अभ्यर्थी पर्याप्त संख्या के अनुपलब्धता की दशा में उक्त अनुपात रूप में ही कम किया जा सकेगा। तो वही है। फिर आप चले जाए तृतीय चरण में। तृतीय चरण में आपका होगा शारीरिक योग्यता दक्षता परीक्षा आपकी होगी, तो वो आप देख सकते हैं जिसमें अलग अलग है, दौड़ है, दौड़ अपना होगा जिसमें एक मील का दौड़ के लिए जो है समय सीमा छः मिनट तीस सेकंड है। सभी कोटि की महिलाओं के लिए अगर एक किलोमीटर की दौड़ के लिए छः मिनट है, ठीक है ना।
उनके लिए एक किलोमीटर की दौड़ है तो छः मिनट है। उसके बाद ऊँची कूद है, ऊँची कूद में अगर पुरुष के लिए देखेंगे तो न्यूनतम चार फीट ऊँची कूद मतलब हाई जंप में है, ठीक है। उस, उसी तरह चार फीट कम से कम कम कूदने वाले को असफल घोषित कर दिया जाएगा, मतलब चार फीट कूदना ही है। सभी महिलाओं के लिए तीन ही तीन फीट है, तीन फीट से कम वाले के लिए असफल कर देंगी। लंबी कूद लॉन्ग जंप, लॉन्ग जंप के लिए न्यूनतम बारह फीट है पुरुष के लिए, ठीक है ना। बारह फीट से कम वाले को असफल घोषित किया जाएगा। महिलाओं के लिए नौ फीट है, नौ फीट महिला कम करेगी तो उसको असफल घोषित कर दिया जाएगा। गोला फेंक शॉर्ट पुट, उसमें अगर करेंगे तो सोलह पाउंड का गोला न्यूनतम है मैं उसके लिए, आपको पर पुरुषों के लिए सोलह फीट फेंकना पड़ेगा, ठीक है। सोल सोलह पाउंड का गोला न्यूनतम सोलह फीट फेंकना होगा, ठीक है। उससे कम करेंगे तो असफल हो जाएगा। उसी तरीके से महिलाओं के लिए है तो बारह पाउंड का गोला न्यूनतम दस फीट फेंकना होगा, नहीं तो असफल घोषित किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपको टोटल जो है नियत, तो ये आप निकल जाइएगा। लास्ट में जो है आप दिया गया कि नियत समय पुरुषों के लिए छः मिनट तीस सेकंड एवं महिलाओं के लिए छः मिनट की दौड़ पूरी करने अभ्यर्थियों ऊँची लंबी कूद गोला फेंक स्पर्धा न्यूनतम मापदंड पूरा नहीं करने पर असफल घोषित किया जाएगा तथा ऐसे अभ्यर्थियों को अन्य स्पर्धाओं में सम्मिलित होने का अवसर नहीं प्रदान किया जाएगा। तो इतने में जो भी इसमें है हाई जंप, लॉन्ग जंप, दौड़ और शॉर्ट पुट में जो नहीं पास करेंगे उनको नहीं आगे का किया जाएगा और उनको नहीं मिलेगा। अभ्यर्थी को सभी स्पर्धाओं में अलग-अलग सफल होना होगा। मात्र ऊँची लंबी कूद एवं गोला फेंक में अधिकतम तीन मौका तीन मौका दिया जाएगा। तो तीन मौका दिया जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं दिया जाएगा। अगर आप फेल कर गए तो आप अयोग्य हो जाएँगे, खत्म हो जाएँगे आप, ठीक है। ट्रांसजेंडर का है ये, आप लोग देख सकते हैं, इसको पढ़ने का जरूरत नहीं है हमको। मेधा सूची का नियुक्त, मेधा सूची एवं नियुक्ति की अनुशंसा, ठीक है ना। मेधा सूची उपरोक्त पदों की नियुक्त हेतु चयन के लिए अंतिम रूप में अभ्यर्थियों की मेधा सूची मुख्य लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा क्रम अनुसार आरक्षण कोटिवार तैयार की जाएगी। लिखित परीक्षा में दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के समान अंक प्राप्त करने की दशा में मेधा सूची मेधा सूची में उनके स्थान का निर्धारण उनकी जन्म तिथि के आधार पर किया जा सकेगा, ठीक है ना। तो अगर मेधा सूची में सेम अंक रहेगा जो जन्म के आधार पर उनका जो किया जाएगा। समान समान अंक एवं समान जन्म तिथि वाले दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों की दशा में मेधा सूची उनके स्थान का निर्धारण उनकी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर किया जाएगा। अगर किसी का जन्म तिथि भी बराबर है, ठीक है ना, अंक भी बराबर, जन्म तिथि बराबर, तो फिर क्वालिफिकेशन देखा जाएगा, क्वालिफिकेशन को देखकर मेधा सूची बनाई जाएगी। सेकंड पॉइंट इसमें देख सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता के समान होने की दशा में अगर शैक्षणिक योग्यता भी समान है तो उनकी वरीयता उनके दसवीं के बोर्ड के प्रमाण पत्र में लिखित लिखित नाम में अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार निर्धारित की जाएगी, ठीक है ना। तो उसमें उसको देखा जाएगा टेंथ क्लास में जो आपका है लिखित नाम के अंग्रेजी वर्णमाला के क्रमानुसार अनु अनुधार निर्धारित की जाएगी। मुख्य परीक्षा के आधार में आधार पर तैयार की जाने वाली अंतिम मेधा सूची हेतु अनुसूचित जाति, जनजाति एवं महिला वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम अर्हता बत्तीस परसेंट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस, पिछड़ा वर्ग के लिए जो है अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम अर्हता छत्तीस पॉइंट फाइव एवं समान वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम अर्हता अंक फोर्टी परसेंट है। ये लगभग सभी बिहार के एग्जामिनेशंस में है, तो इसमें कोई बहुत बड़ा चीज। अंतिम रूप में चयनित अभ्यर्थियों की अनुशंसा बिहार पुलिस सेवा आयोग द्वारा संबोधित नियुक्ति प्राधिकार में नियुक्ति होती भेजी जाएगी। सारा चीज फाइनल कर लेने के बाद आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये टोटल प्रोसेस है जो आपको एप्लीकेशन के बाद करना है, तो काइंडली इसको देख लीजिए। अगर आपके यूज़ का है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और बाकी अगर नहीं है तो फिर आप फॉरवर्ड कर दीजिए आपके फैमिलीज में, फ्रेंड्स में, जो भी लोग इसको देखेंगे उसको थोड़ा पता भी तो चलेगा नियुक्ति का क्या प्रक्रिया होने वाला है। Thank you. चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।